कांग्रेस की गारंटी यात्रा के लिए प्रदेश के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत बुधवार को अजमेर पहुँचे, जहाँ शहर के गांधी भवन से गारंटी यात्रा निकाली गई। इस यात्रा में हजारों की संख्या में कांग्रेसी कार्यकर्ता मौजूद रहे। जयपुर से हेलीकॉप्टर के जरिए मुख्यमंत्री अशोक गहलोत बुधवार को अजमेर के घुघरा हेलीपैड पहुँचे। उसके बाद सड़क मार्ग से गांधी भवन पहुँचे, जहाँ से उन्होंने गारंटी यात्रा की शुरुआत की, जो शहर के मदार गेट, केसरगंज, मार्टिंडल ब्रिज होते हुए प्रकाश रोड पहुँची। सरकार की गारंटी यात्रा का जगह-जगह भव्य स्वागत किया गया। खुली कार में उत्तर विधानसभा से प्रत्याशी महेंद्र सिंह रलावत व दक्षिण से कांग्रेस की प्रत्याशी द्रौपदी कोली के साथ मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने तीन किलोमीटर लंबा रोड शो किया, जिसका जगह-जगह उनका भव्य स्वागत भी किया गया। इसके बाद शहर के प्रकाश रोड पर पहुँचने के बाद मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने आम सभा को संबोधित करते हुए सभा में मौजूद लोगों से कांग्रेस के प्रत्याशियों को विजय बनाने की बात कहते हुए सरकार की जन कल्याणकारी योजनाओं का गुणगान किया। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने कहा कि सरकार की योजना का आम जनता को फायदा पहुँचा है, जिसकी देश भर में चर्चा भी हो रही है। उन्होंने कहा, सरकार वादों के साथ-साथ गारंटी भी देती है। कांग्रेस की सरकार ने कोरोना में बेहतर कार्य किया और भीलवाड़ा मॉडल को पूरे देश में सराहा गया। सरकार ने अपने कार्यकाल में स्कूल खोले, कॉलेज खोले, गैस सिलेंडर, बिजली, चिकित्सा, चिरंजीवी योजना, बेहतर इलाज सहित अन्य योजनाओं का लाभ भी दिया। इस मौके पर कांग्रेस शहर अध्यक्ष विजय जैन, उत्तर प्रत्याशी महेंद्र सिंह रलावत, दक्षिण से प्रत्याशी द्रौपदी कोली, पुष्कर प्रत्याशी नसीम अख्तर, कांग्रेस की सह प्रभारी अमृता धवन, शैलेंद्र अग्रवाल, सुनील लारा, महिला कांग्रेस की जिला शहर अध्यक्ष हितेश्वरी टाक सहित सैकड़ों की संख्या में कांग्रेसी कार्यकर्ता व समर्थक मौजूद रहे।